हेलो दोस्तों S.k Electronics work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज की जो हमारी वीडियो है डिजिटल multimeter के ऊपर है। जैसे कि आप यहाँ पे वीडियो में काफ़ी सारे डिजिटल multimeter देख रहे होंगे। जब मैं दोस्तों यहाँ पे क्लास लेता था, छोटे बच्चे भी थे, बड़े भी थे, मतलब जो आप ट्वेल्थ पास आईटीआई वगैरह कर रहे हैं, तो हम यहाँ पे कुछ वर्क भैया के यहाँ पे काम सीखने आते थे। तो वे प्रैक्ट वे थियोरेटिकल समझाते हैं, मैं प्रैक्टिकली। तो वहाँ पे कुछ multimeter रखे हुए थे, तो उन्होंने गलत उपयोग करके उनका ख़राब कर दिया था। दो मीटर तो मुझसे ख़राब हुए थे, जो कि मैं जनरेटर Repair करने गया था एक का। तो वहाँ पे एक लड़का और था, मैं कुछ और कर रहा था, वो मीटर उठा के कुछ से कुछ करने लगा था, उसने ख़राब कर दिया। तो चलो कोई बात नहीं। दोस्तों multimeter को ठीक करने का तरीका मैं बताऊंगा, कैसे कैसे आप इसे ठीक कर सकते हो, क्या इसमें ठीक नहीं कर सकते आप, और कैसे इसको अगर आपका किसी तरह से ख़राब हो जाता है उसको कैसे सेकंड यूज़ में लेके आप उसको अलग और इम्पोर्टेंट काम में ले सकते हो। और भी उसको मतलब अगर आपका सौ रुपये का multimeter तो पाँच सौ रुपये की चीज़ में भी आपको उसको यूज़ कर सकते हो। काफ़ी चीज़ बताऊंगा आपको, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगी। वीडियो को लास्ट तक देखने के बाद अच्छे समझ में आएगी। हमारे चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर सकते हो, और आपने कर रखा तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि रोज़ इलेक्ट्रॉनिक्स रिलेटेड कुछ ना कुछ सीखने को मिलता रहेगा। चलो वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये मेरे पास काफ़ी सारे multimeter रखे हुए हैं। जब भी multimeter सब मैं बता दूँ पहले ख़राब क्यों होता है। Multimeter तब ख़राब होता है जब आप यहाँ मान लीजिए ये multimeter है आपका, ठीक है, आपके यहाँ पे नॉर्मली ऑफ सिस्टम है, आप यहाँ पे एसी करंट चेक करने जा रहे हैं, एसी की जगह आपने यहाँ पे 200 वोल्ट या 1000 वोल्ट डीसी पे कर दिया और उठा के आपने प्रोब बिजली में ठोक दी। होगा क्या, अब यहाँ पे रीडिंग कुछ तो शो करेगा एकदम से, पर वो बंद हो जाएगी। पर लेकिन जैसे ही अब फिर आप यहाँ पे इस पे चेक करोगे एसी लाइन पे, एसी लाइन पे काम तो करेगा, पर लेकिन अब जैसे ही दोबारा आप डीसी लाइन पे डीसी चेक करोगे तो अगर वहाँ पे 20 वोल्ट है तो कभी वहाँ 25 दिखाएगा, 40 दिखाएगा, जो कि एक सिर्फ 5 वोल्ट की बैटरी पे ही। तो उस कंडीशन में हमारा multimeter ख़राब हो गया, यानी इसका डीसी सेक्शन ख़राब हो गया। कभी मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ दोस्तों, ये पूरा multimeter कभी ख़राब नहीं होता है, सिर्फ इसका जिस सेक्शन पे हमने छेड़खानी करी है वही ख़राब होगा। जैसे डीसी सेक्शन पे हमने एसी लगा दी तो हमारा डीसी सेक्शन गायब, तो इसका हमारा इतना सेक्शन बच गया, इतना या इतना। ऐसा भी हो सकता है इसके जस्ट सामने वाला बंद हो सकता है। तो होना क्या जाता है, देखिए दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहता हूँ पहले। यहाँ पे देखिए ये वाला multimeter है, ये multimeter ख़राब है पर लेकिन ये वर्क बिल्कुल सही कर रहा है। देखिए मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, देखिए मैंने यहाँ बीस पे सेट किया, काफ़ी समय तक चला। देखिए इसकी ये वे भी घिस गई, देखिए इसमें कोई कट कट भी नहीं बोल रहा, इतना समय तक चला था मेरा, काफ़ी हालत भी देख सकते हो। देखिए अब मैं यहाँ पे इसकी वोल्टेज चेक करता हूँ, देखिए देखिए थ्री पॉइंट तिरासी चौरासी आ रही है, वो अभी थोड़ा हिल रहा है। देखिए वही है थ्री पॉइंट चौरासी है, देखिए थ्री पॉइंट चौरासी वोल्टेज आ रही है, बिल्कुल सही आ रही है। पर लेकिन जब एक चीज़ आपको दिखाते थे, जब multimeter ख़राब होने की एक चीज़ और पता है, यहाँ पे जब आप कंटिन्यूटी मोड पे लगाओगे, जब यहाँ इस तरह टच करोगे, टच करते ही अगर तुरंत यहाँ पर एक सेकंड बाद अगर आ रहा है और तुरंत, तो वो गलत है। अगर जैसे टच करा तुरंत यहाँ पे रीडिंग ज़ीरो हो रही है, वो सही है, और यहाँ पे साथ में थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट का करंट मिला है, यानी कि अगर यहाँ पे कंटिन्यूटी मोड पे लगाने पे इन प्रोब में तो हल्का सा डीसी करंट आता है, यानी कि वो हमारा बल्ब चेक करने के लिए होता है, यानी ओम्स बताने के लिए वही होता है। तो जैसे हम देखिए यहाँ टच किया, देखिए कितनी देर बाद आएगा, देखिए अब तक भी कोई रीडिंग नहीं आई, मैंने टच कर दिया, ठीक है ना। ये इसी की प्रोब है, देखिए देखिए यहाँ पे कंटिन्यू मोड पर कोई रीडिंग अभी तक नहीं आई, जबकि यहाँ पे पूरा फुल बीप साउंड हो रहा है। ये मीटर मेरा बिल्कुल सही है, इसे मैं डीसी वोल्ट पे बीस पे सेट करता हूँ, ठीक है। ख़राब सही चेक करने का तरीका देख लो पहले, उसके बाद में बताता हूँ मैं सही। देखिए माइनस का माइनस पे रखा, प्लस का प्लस पे, तो देखिए वहाँ पे zero zero point zero six voltage आ रही है, ठीक है ना, जो कि ये गलत है, मैंने कि इसकी डीसी वाली वोल्टेज नहीं आ रही इसके साथ। अब देखिए मैं अगर आपको यहाँ पे इस मीटर को सेट करके दिखाता हूँ, यहाँ पे सेट हो गया, ठीक है। इसके बाद में हम इससे चेक करते हैं इसकी वोल्टेज कितनी दे रहा है। अगर ये ठीक कंडीशन में रहता है तो देखिए देखिए three point three volt, three point zero three, यानी थ्री वोल्ट सही दे रहा है ये मीटर, यानी कि अभी इस समय डाउन है, चार साढ़े चार वोल्ट तक डाउन दिखा देता है। तो इस कंडीशन में दोस्तों करना क्या है हमें, देखिए एक तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब आपका इस तरह का multimeter हो जाए तो उसमें आपको Repair करने के लिए उतना खास कुछ है नहीं, मैं आपको फिर भी मोटा मोटा बता देता हूँ। देखिए अगर आपके यहाँ पे ये ये वाला जैसे इस जब आप multimeter खोलोगे इस तरह का आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। उसमें देखिए Repair करने के लिए इतना खास तो कुछ नहीं, अगर आपको कोई लगता है कि यहाँ से कोई प्रिंट जंपर वगैरह ब्रेक है तो उसको जोड़ सकते हो, अगर आपने एम्पियर पे चेक किया है, ठीक है। अगर यहाँ पे लग रहा है आपको कोई काफ़ी समय हो गया भाई हमारा multimeter यहाँ पे कोई रेजिस्टेंस ओपन हो चुका है, तो आप वहाँ पे उसकी वैल्यू को देखना है कितने नंबर की लगी हुई है, उतने नंबर की सेम नेट पे डालनी है आपको, और सेम आपको उसकी वैल्यू निकाल कर वहाँ पे आपको वो वाली लगा देनी है जो हमारे नॉर्मली होती है, जो कि हमारे एम्पलीफायर वगैरह में यूज़ होता है, नॉन नॉन एस ठीक है। वो रेजिस्टेंस लगा सकते हो अगर गल जाती है। अगर वैसे ख़राब होता है, अगर आपका बिजली वगैरह पे वैसे ख़राब हो जाता है कि जैसे आपने काम कर रहे हो आपने गलत लगा दिया, तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ इधर उधर के भकावे में कभी मत आना, वो मीटर कभी ख़राब ठीक नहीं होगा, ठीक है दोस्तों, वो कभी ठीक नहीं हो पाने का। अब जैसे ये मीटर है, ये सब जगह है तो देखिए कुछ भी रीडिंग नहीं दिखा रहा, देखिए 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 उसने काफ़ी जगह ख़राब कर दिया, सिर्फ यहाँ पे कंटिन्यूटी मोड चल रहा है इसका। कंटिन्यूटी मोड पे अगर दिखाना चाहूँ तो मैं यहाँ पे देखिए इसकी वोल्टेज वगैरह देखिए बहुत सारी कंडीशन में होता है कि मैंने सेपरेट इसके ऊपर वीडियो बनाई है। देखिए यहाँ पे इसकी कंटिन्यूटी वोल्टेज नहीं आ रही, लेकिन अगर जैसे मैं यहाँ पे से मीटर से देखिए इसे पिन से टच करता हूँ, देखिए बीप साउंड बोल रहा है और ज़ीरो भी आ रहा है। तो यानी इसका सिर्फ कंटिन्यूटी मोड में सिर्फ रीडिंग दिखाने के लिए सही है, करंट भी नहीं आ रहा। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपकी छोटी मोटी प्रॉब्लम हो जाए तो रिपेयर कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों इसमें सिर्फ एक यहाँ पे ये एक तरह की आईसी ही है, क्योंकि बस इस पर ग्लू वैसा घेर दिया, मतलब एक तरह का सिलिकॉन घेर दिया, क्योंकि आईसी पे ऐसा होता है सोल्डिंग दिखाई जाती है। ये रिपेयर नहीं हो सकता, बिल्कुल कोरा चाइनीज चीज़ है, क्योंकि इसमें रिपेयर करने के लिए दोस्तों है ही कुछ नहीं। अगर मान लीजिए आपकी रीडिंग कभी कभार इसे हिलाने पे सही आ रही है, तो करना क्या है उस कंडीशन में, मैं आपको बताता हूँ। काफ़ी कंडीशन है इसकी दोस्तों ठीक करने की। देखिए यहाँ से आपको खोल लेना है इसे, हम इसे यहाँ से खोल लेंगे। तो जैसे ही आप इसे यहाँ से खोलोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे ये रिगस के चलता है, एक तरह का रोटरी होती है। यहाँ पे पिनों को अपने हिसाब से सेट वो करता है टच, जैसे वॉल्यूम में अगर आपके यहाँ पे मान लिया कंटिन्यूटी है तो ये पिन ये पिन टच होएगी, या मेन एसी चेक करो तो ये पिन ये पिन टच होएगी। तो ये पिन आपको अच्छे से साफ़ करनी है पेट्रोल से या थिनर से, काफ़ी अच्छे साफ़ कर लेनी है। उसके बाद में जैसे ही देखोगे यहाँ पे ये वाली जो आप देख पा रहे हैं, ये वाली पिनें भी आपको अच्छे से साफ़ करनी है, मतलब यहाँ यहाँ से ऊपर की तरफ से, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ से इस तरह से, इस तरह साफ़ करके दोबारा आपको पैक कर देना है। उसमें क्या होगा, जो आपकी कभी कभार का मीटर काम करता है, क्या कभी कभार नहीं करता, तो उस कंडीशन में काम करने लग जाएगा मीटर, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका मीटर कभी कभार चल रहा है कभी नहीं। अगर आपका मीटर अपने आप ही रीडिंग ज़्यादा ज़्यादा कम ज़्यादा शो कर रहा है तो एक बार बैटरी बदल के देखना, बेशक आपकी बैटरी ठीक हो पर एक बार बैटरी ज़रूर बदल के देखना। बैटरी बदलने के बाद आपकी प्रॉब्लम काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगी। फिर अगला आता है आपकी डीसी वोल्ट पे ज़्यादा करंट दिखा रहा है। डीसी जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे हम 20 वोल्ट पे चेक कर रहे हैं, ठीक है, 20 वोल्ट पे जैसे कि आपने 4 वोल्ट की बैटरी चेक करी, उसका करंट दिखा रहा है 20 से 25-30 वोल्ट, तो दोस्तों उस पर जाइए मत, वो ठीक नहीं हो पाएगा, ये वाली आईसी ही ख़राब है, वो ठीक नहीं होगा। कभी आप ये सोचो ये वाला कंपोनेंट निकाल दो, ये हटा दो, ये लगा दो, ये लगा दो, और ऐसा ही बंद हो जाएगा, उस पर मत जाइए। पर उस कंडीशन में आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, अगर यहाँ पे आपका बैटरी का सिंबल आ रहा है, जैसे यहाँ पे देखिए बैटरी का सिंबल यहाँ पे आ रहा है, अगर उस कंडीशन में बैटरी थोड़ी और डाउन हो जाती है तो अगर मैं यहाँ पे नए मीटर पे भी चार वोल्ट, पाँच वोल्ट को चेक करूँगा तो वो भी बीस पच्चीस बीस पच्चीस उल्टा सीधा दिखाएगा, ठीक है ना? तो उस कंडीशन में आपको सबसे पहले जो भी आपका multimeter ख़राब हो तो उसमें सबसे पहले आपको बैटरी चेंज कर देनी है। बैटरी चेंज करने के बाद छोटी छोटी आपको थिनर से उससे या वो उससे पेट्रोल से वॉश कर देना अच्छे से साफ़ करने के, ठीक है? उसके बाद थोड़ा सा एसएमडी मशीन से सुखा के फिर दोबारा चला सकते हो। और दोस्तों मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ, मैंने यहाँ पे चार्जिंग का भी कनेक्शन किया हुआ है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे एक यहाँ पे प्लस वाले पॉइंट पे सौ के की रेजिस्टेंस लगा के एक डायोड लगा रखा है, ठीक है? और यहाँ पे एक बल्ब लगा रखा है इंडिकेटर के लिए ये वाला, ठीक है? और डायरेक्ट हमारी यहाँ पे लाइन आ रही है नेगेटिव से। तो इसे मैं बारह वोल्ट से चार्ज करता हूँ, नौ वोल्ट तक चार्ज होती है और काफ़ी दिन तक चल जाता है। तो दोस्तों यही छोटे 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 स्टेप हैं जो आप आजमा के देख सकते हो। मैं किसी को झूठा दिला से नहीं देता कि दोस्तों ये मीटर ठीक ही होगा या ये ऐसे कर लो, ऐसे कर लो, ऐसे कर लो। जो है छोटे छोटे स्टेप ये आजमा के देख लीजिए, अगर आपका होता है सही है, वो मेरा कुछ हद तक हुए हैं, बहुत मीटर पे हैं, ठीक है, जो कि काफ़ी समय से चल रहे थे, उनमें छोटी छोटी प्रॉब्लम आ गई थी तो मैंने मैं ठीक किए थे। लेकिन अगर आप यहाँ पे जैसे कि मान लीजिए चेक कर रहे हो और चेक करने के बाद आपके गलत वो लग गई तो दोस्तों आपका मीटर डेड ही है, वो ठीक नहीं हो पाने का। बेफालतू कि मैं आपको कह दूँ ये हो जाएगा वो हो जाएगा, आप इधर वीडियो देखोगे उधर देखोगे, वहाँ कमेंट करोगे यहाँ कमेंट करोगे, कोई रिप्लाई नहीं करेगा, ऐसे नहीं करेगा। तो आपको साफ साफ बताना चाहता हूँ दोस्तों नहीं हो पाएगा, क्योंकि अगर आपका गलत रीडिंग पे लगा के और दूसरी रीडिंग की चीज़ चेक कर रहे हो तो वो नहीं होगा। तो मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, छोटी चीज़, यहाँ पे ओम से लेकर किलो ओम्स तक, यहाँ पे अगर आप रेजिस्टेंस उल्टे सीधे भी लगा दो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर यहाँ पे डीसी वोल्टेज है, यहाँ पे आप 20 पे सेट किया है तो आप यहाँ पे 1000 डीसी भी चेक करोगे ना तब भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ओवर वो बंद करके लाइन यहाँ पे बंद हो जाएगा, ठीक है ना। अगर यहाँ पे डीसी की जगह आप एसी की ज़्यादा ओवर वोल्टेज या कम एक वोल्ट भी चेक करोगे ना डीसी के यहाँ पे, तब ख़राब हो जाएगा तुरंत ही, क्योंकि यहाँ पे डीसी सपोर्टेड है, एसी नहीं, ठीक है। अगर यहाँ पे एसी है, एसी की जगह डीसी चेक कर लोगे तब दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो तो माइनस माइनस कर प्लस माइनस चला जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। जब भी मीटर ज़्यादातर ख़राब होता है यहाँ से यहाँ तक और यहाँ पे कंटिन्यूटी मोड पे ख़राब होता है, ये मैं आपको एक बार बताना चाहता हूँ फिर से। जब भी आप एक मैकेनिक के नाते हो आप, मैं बता रहा हूँ, फिर भी हम ध्यान रखते हैं। मेरे से तो अभी तक दो एक मीटर ख़राब हुए हैं, फिर मैं चला रहा हूँ, वो भी इतने खास ख़राब नहीं हुए। जब भी आप किसी भी चीज़ का काम करो, बिल्कुल एक तो रिलैक्स मोड से होकर काम करो कि हाँ भाई इलेक्ट्रॉनिक्स का काम कर रहे हैं, ठीक है। और जब भी सोचो कि आप अगला पॉइंट चेक करना है तो उसको ये जांच लो कि आप डीसी पॉइंट चेक करना जा रहे हो, एसी पॉइंट चेक करना जा रहे हो, या फिर अगला पॉइंट हमारा रेजिस्टेंस का है या आपका अगला पॉइंट कंटिन्यूटी मोड का है। तो उसी चीज़ से आप multimeter को पहले सेट कीजिए, आपका multimeter बचेगा, आपका समय बचेगा और आपका नुकसान भी नहीं होगा। तो थोड़ा सा ध्यान दे के ही काम करो, इलेक्ट्रॉनिक्स का ऐसे ही होता है। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो अच्छी लगे, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना। तब तक के लिए इतना ही, जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम दोस्तों।